पहाडो की नानी मसूरी के स्थापना के 200 वर्ष पूरे हो चुके हैं। इस अवसर पर नगरपालिका ने विशेश कारिक्रम आयोजितकर मसूरी की 200 वी स्थापना दिवस को बढ़ेई धूम धाम से मनाया। साथी मसूरी शहर को अपना योगदान देने वाले विभिन लोगो को समानित भी किया। सत्पाल महराज ने कहा कि मसूरी शहर का अपना गौर अफशाली इतियास है। देश विदेश से परिया टक यहां आकर सुंदर्टा का आनल लेते हैं। उन्होंने कहा कि मसूरी के परिटन शेत्रों को बढ़ावा देने के लिए सरकार विशेश जोजनाय बना रही है। परिटने के लिए उसमें एक्सकेलेटर भी बन रहा है ताके लोग पहुंच सकें। तो डावर्सपाय किया जा रहा है और आपको पता कि कितने हमारे हमारे हमस्टे कुल गए हैं। जिसकाल आप लोग ले रहे हैं। आज अपना घर जैसा वातावन जो है होमस्टे में लोग प्राफ्ट कर रहे हैं। तो इससे हमारे टूरिजम को चार चांट रहा है। इस अफसर पर नगरपाली का अद्यक्ष अनुजगुपता ने कहा कि आज का दिन एतियासिक है। और आज मसूरी शहर 200 वर्ष पून कर चुका है। उन्होंने कहा कि नगरपाली का लगातार मसूरी के विकास में कार कर रही है। और आज मसूरी को बसाने वाले यंग के परिजन यहां आए हैं। साथ ही विदेशों से भी कई महमान मसूरी आए हैं। मसूरी एक अधियासिक शहर है और इत्यास के कई किस्से से जुड़े हैं। और आज लगवग 200 साल पूरे मसूरी को हो चुके हैं। और इस वर्ष प्रदेश के महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्दिश्य से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है। इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिये जाएंगे। ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे। योजना की प्रत्रिया बेहसरल और निशुल को है। योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्चकता भी नहीं है। 10 जून को पहली किस्ट बहनों के खाते में आ जाएगी एक हजार रुपए या की पहली किस्ट। योजना से जुड़ी अधिक चानकारी हेलपलाइन नमबर 0755 2700800 एवं वेबसाइट cmlaadlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है। वो खबरें जो आपके काम की हैं। वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी हैं। हर आम और खास से चुड़े मसले हैं। हर मसले का सटीक विश्ली शक। हम करते हैं सत्यका अनवेशां। तखलनीउस आपके हद में। आप देख रहे हैं तखलनीउस।